तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे bahupad ka bhag के बारे में कि आखिर कैसे करके किसी भी बहुपद का भाग किया जाता है। जैसे कि आप यहाँ एग्जांपल देख सकते हैं, x minus two है, इससे इस बहुपद को, इस polynomials को भाग देकर इसका रिजल्ट निकालना है, यानी भागफल निकालना है। तो इस बहुपद को भाग देने के लिए आखिर क्या क्या बेसिक चीजें हमें जानना पड़ता है उसके बारे में एकदम फुल डिटेल से बारीकी से समझेंगे। तो चलिए आप सभी को आप ही के इस यूट्यूब चैनल Transparent Research पर स्वागत है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर क्या है, x minus two है, इससे इसको भाग देना है। तो इसको भाग देने के लिए सबसे पहले यहाँ पर देखना पड़ता है कि यहाँ पर क्या है, x के घात में क्या है, एक है, और यहाँ पर x के घात में क्या है, फोर है। तो यहाँ पर x के घात में एक है, यहाँ पर इस एक x के घात में जो वन है, मतलब x में कितना मल्टीप्लाई करेंगे कि x power four आएगा। तो x में कितना मल्टीप्लाई करेंगे, तो x में अगर x की पावर अगर q multiply करते हैं तो x की पावर क्या आएगा, फोर आएगा। यानी x के घात में एक है और इसके घात में तीन है, तीन और एक क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, x x x हो जाएगा, तीन और एक क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो यहाँ पर x x power जो वन है इसमें कितना मल्टीप्लाई करेंगे, x power q multiply करेंगे। तो जब यहाँ पर लिखेंगे x power q लिखेंगे तो ये क्या है, इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा और ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा। तो उसको जब यहाँ पर मल्टीप्लाई करते हैं x power q से क्या लिखेंगे, x minus two को जब लिखेंगे, x minus two को जब लिखेंगे तो क्या होगा, ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा और ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा। तो x power q और x क्या हो जाएगा, x power four हो जाएगा। फिर माइनस है तो माइनस, फिर टू इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, टू एक्स पावर क्यू हो जाएगा। फिर यहाँ पर क्या करेंगे, x power four minus two x cube को यहाँ पर लिख सकते हैं। यहाँ पर क्या लिखेंगे, x power four minus two x का क्यू लिखेंगे। फिर इसको क्या करेंगे, घटाएंगे। अब देखिए इसके कुछ नहीं, मतलब प्लस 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 है। फिर यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब प्लस होता है तो नीचे क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है, यानी साइन चेंज हो जाता है। तो अब देखिए यहाँ पर जब माइनस हो गया तो यहाँ का प्लस क्या हो जाता है, गायब हो जाता है, यानी कि वो हट जाता है, उसको काउंट नहीं करते हैं। जैसे कि यहाँ पर क्या है, प्लस एक्स पावर फोर है या माइनस एक्स पावर फोर है, यानी कि ये दोनों जब सेम रहेगा तो इसके आगे का जो साइन अगर डिफरेंट रहेगा तो क्या हो जाता है, वो कैंसिल हो जाता है, यानी कि कट जाता है। तो अब यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर क्या है, माइनस फाइव एक्स क्यू है और यहाँ माइनस टू एक्स क्यू है। तो यहाँ जब माइनस रहेगा तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, यानी साइन चेंज हो जाएगा। तो यहाँ जब प्लस हो जाएगा तो यहाँ का माइनस भी क्या हो जाएगा, गायब हो जाएगा। तो उसको इसको ये नहीं करेंगे। तो यहाँ पर क्या है, माइनस एक्स क्यू से जब प्लस टू एक्स क्यू घटेगा तो क्या होगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं क्या है, माइनस फाइव एक्स क्यू से क्या घटेगा, प्लस टू एक्स क्यू घटेगा तो क्या होगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर क्या है, माइनस फाइव एक्स क्यू है, यहाँ minus five minus five x cube plus two x two x cube है। तो देखिए यहाँ पर माइनस है, यहाँ प्लस है, तो माइनस प्लस क्या होता है, माइनस प्लस हमेशा माइनस होता है, माइनस मतलब घटेगा, क्या घटेगा, नंबर घटेगा। जैसे पांच से दो घटेगा तो क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। और इसका क्या है, इसमें गुना क्या है, एक्स की क्यू एक्स की क्यू मल्टीप्लाई है तो एक्स के क्यू हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर देखा जाता है कि यहाँ पर इन दोनों में बड़ा कौन है, बड़ा कौन है, फाइव बड़ा है, और फाइव के आगे का साइन क्या है, माइनस है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस थ्री एक्स क्यू हो जाएगा। फिर यही चीज तो यहाँ पर लिख देंगे, क्या लिखेंगे, minus three x to power क्यू लिख देंगे। फिर यहाँ पर क्या है प्लस सेवन एक्स स्क्वायर ये नीचे आ जाएगा। फिर अब फिर एक चीज देखेंगे, अब यहाँ पर जो x है x में कितना मल्टीप्लाई करेंगे कि माइनस थ्री एक्स क्यू आएगा। तो यहाँ पर देखिए x के आगे प्लस है लेकिन यहाँ पर x Q के आगे क्या है माइनस थ्री है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे माइनस थ्री लिखेंगे। तो जब माइनस थ्री को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री एक्स होगा, लेकिन यहाँ पर x का क्यू है तो x का क्यू मतलब x का क्या तीन तो है, इसका घात मतलब इसके घात में तीन है, तो यहाँ कितना से मल्टीप्लाई करेंगे x का घात यानी कि दो, यानी कि x का स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ एक्स स्क्वायर और x क्या हो जाएगा x का क्यू हो जाएगा और माइनस थ्री यहाँ माइनस थ्री ऑलरेडी है। तो जब इसको यहाँ पर इसके लिखेंगे इसे क्या लिखेंगे minus three x power square लिखेंगे और ये चीज को लिखेंगे x minus two को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा ये इसके साथ एक बार मल्टीप्लाई होगा और ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर और x क्या हो जाएगा minus three x power cube हो जाएगा। फिर देखिए यहाँ माइनस है यहाँ माइनस है, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। अब ये टू जब इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा टू थ्री क्या हो जाएगा सिक्स हो जाएगा और यहाँ पर x का स्क्वायर हो जाएगा। तो जब इससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे यानी three minus three x square से x minus two को मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट क्या आएगा माइनस थ्री एक्स का क्यू आएगा, फिर प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर आएगा। फिर यहाँ पर क्या करेंगे इसको भी घटाएंगे। अब देखिए यहाँ माइनस थ्री एक्स क्यू है और माइनस थ्री एक्स क्यू है, तो यहाँ पर जब माइनस है तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा। अब जब दोनों सेम सेम होता है तो यहाँ पर क्या होता है जब ये प्लस हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा माइनस हट जाएगा, तो इसके आगे माइनस इसके आगे प्लस, तो ये दोनों क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा। फिर देखिए प्लस सेवन एक्स स्क्वायर है प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर है, तो इसके इसके नीचे क्या हो जाएगा प्लस है तो माइनस हो जाएगा, तो यहाँ का प्लस हट जाएगा। अब देखिए सेवन एक्स स्क्वायर से माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर करेंगे यानी कि क्या है plus seven x square minus क्या है सिक्स एक्स स्क्वायर, जब माइनस करेंगे तो क्या होता है प्लस माइनस, इसके आगे कुछ नहीं मतलब प्लस है और इसके आगे माइनस है, प्लस माइनस क्या होता है प्लस माइनस माइनस होता है, माइनस मतलब घटेगा, तो सात से छह घटेगा तो क्या होगा एक होगा, एक यानी कि एक्स स्क्वायर ही बचेगा। और देखिए दोनों में बड़ा कौन है बड़ा कौन है सात बड़ा है, उसके आगे प्लस है तो यहाँ पर प्लस एक्स स्क्वायर ही रहेगा, तो उसी प्लस एक्स स्क्वायर को यहाँ पर क्या लिख देंगे प्लस एक्स स्क्वायर को नीचे लिख देंगे। अभी जो प्लस एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पर क्या बचेगा ऊपर में माइनस एट एक्स क्या आ जाएगा नीचे आ जाएगा। फिर अब यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर एक्स है और यहाँ पर क्या है एक्स स्क्वायर है, तो एक्स में कितना मल्टीप्लाई करेंगे कि एक्स स्क्वायर आएगा, लेकिन इसके आगे प्लस है तो एक्स में एक्स में क्या मल्टीप्लाई करेंगे प्लस एक्स जब मल्टीप्लाई करेंगे एक्स में जब एक्स मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा। तो जब ये ये एक्स एक बार एक्स के साथ मल्टीप्लाई होगा और ये एक्स एक बार माइनस टू के साथ होगा, तो उसको भी जब लिखेंगे यहाँ पर क्या है प्लस एक्स है, एक्स से जब इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे क्या है एक्स माइनस टू को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा एक्स एक्स क्या हो जाएगा एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, फिर यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, प्लस माइनस यहाँ माइनस हो जाएगा और एक्स टू के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस टू एक्स हो जाएगा। फिर यहाँ x square minus two x को कहाँ लिखेंगे यहाँ पर लिख देंगे। यहाँ पर देखिए इसके कुछ मतलब प्लस है तो यहाँ पर भी लिखेंगे प्लस एक्स स्क्वायर माइनस क्या लिखेंगे टू एक्स लिखेंगे। फिर इसको क्या करेंगे, माइनस करेंगे। अब देखिए यहाँ प्लस है प्लस है तो यहाँ माइनस हो जाएगा, जब यहाँ माइनस हो जाएगा तो प्लस गायब हो जाएगा, तो ये दोनों क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा क्योंकि दोनों सेम सेम है। उसके बाद यहाँ पर माइनस है यहाँ माइनस है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। जब यहाँ प्लस होगा तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या है, माइनस एट एक्स है और यहाँ पर क्या है, प्लस टू एक्स है, इसको घटाएंगे। अब यहाँ पर क्या है, माइनस माइनस एट एक्स है, माइनस एट एक्स है, उसके बाद क्या है, प्लस टू एक्स है, प्लस टू एक्स है। अब देखिए अब यहाँ पर क्या है, माइनस एट एक्स है प्लस टू एक्स है, यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, तो माइनस प्लस क्या होता है, माइनस प्लस हमेशा माइनस होता है, माइनस मतलब घटेगा, दो दो अगर साइन अलग अलग रहेगा तो हमेशा घटता है। तो जब आठ से छः, आठ से दो घटेगा तो क्या होगा, छः होगा, और जो एक्स एक्स है एक्स लिख देंगे यानी कि छः एक्स लिख देंगे, लेकिन यहाँ पर इन दोनों में बड़ा कौन है, बड़ा आठ है, आठ के माइनस है तो माइनस सिक्स एक्स लिख देंगे, तो नीचे क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स एक्स हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर क्या है, माइनस एट एक्स यहाँ उतारे थे, अब लास्ट में क्या बचा है, प्लस ट्वेल्व बचा है, मतलब प्लस बारह बचा है। अब यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर x है, x में कितना गुना करेंगे कि माइनस सिक्स एक्स हो जाएगा, तो x में कितना गुना करेंगे, यहाँ पर देखिए x में क्या गुना है, माइनस छह है, तो फिर क्या करेंगे, माइनस छह जब गुना करेंगे x में तो क्या हो जाएगा, माइनस छह जब किस में गुना करेंगे, x minus two में, x minus two में, तो क्या होगा, यहाँ माइनस है इसके प्लस है, माइनस प्लस माइनस ही हो जाएगा, छह और x क्या हो जाएगा, छह एक्स हो जाएगा, जो कि यहाँ पर ऑलरेडी है। फिर जब ये माइनस छह इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, यानी कि ये माइनस ये माइनस क्या हो जाएगा, माइनस माइनस हमेशा प्लस होता है मल्टीप्लाई में, तो माइनस माइनस प्लस होता है तो प्लस लिखेंगे। फिर ये छह और दो क्या होगा, छह दोगुने क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा, तो minus six x plus twelve, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, minus six x plus twelve लिख देंगे। फिर यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर क्या है, यहाँ माइनस है यहाँ माइनस है, माइनस माइनस यहाँ पर माइनस है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो ये गायब हो जाएगा। अब यहाँ प्लस है यहाँ प्लस है तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा, ये भी गायब हो जाएगा। अब देखिए ये भी सेम सेम है, ये भी सेम सेम है, तो ये दोनों कट जाएगा, लास्ट में क्या आ जाएगा, जीरो, तो इसका शेषफल क्या हो गया, जीरो हो गया। तो I hope कि आपको ये वीडियो काफी अच्छी तरह समझ में आ ही गया होगा कि आखिर कैसे करके बहुपद का भाग किया जाता है। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज थोड़ा सा स्माइल देके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक आप ही के इस यूट्यूब चैनल Transparent Research को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, thank you.